नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। यूपी scholarship 2022-23 छात्रों का काफ़ी सवाल आ रहा है पिछले दो दिनों से कि सर आपने कहा था नौ तारीख के बाद पैसा भेजा जाएगा, तो क्या है अपडेट, सारी चीज़ें आपसे शेयर करने वाला हूँ। इसके साथ साथ पंद्रह जून तक इनकी scholarship भेजी जाएगी, तो कौन से वो छात्र रहने वाले हैं, स्टेटस देख के आपको रियलिटी जो है वो बताऊँगा। ऐसा नहीं कि सभी का आएगा, ये तो भाई क्लियर है कि सबका नहीं आ पाएगा, लेकिन किनका आने का चांस है और किनका एकदम नहीं आ सकता, इन्हीं सारी चीज़ों पे बात करूंगा। तो जेन्युइन अपडेट पाने के लिए और ऐसे ही पल पल की इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें, बन जाएं इस फैमिली का हिस्सा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी सारी चीज़ों पे मैं बात करूंगा, जो थंबनेल में लिखा है उस मुद्दे को भी कवर करूंगा। लेकिन यहाँ पे आप देखो छात्र लगातार एक हज़ार छिहत्तर पे कंप्लेन किए और क्या वहाँ से उनको अपडेट मिला कि भाई परसेंटेज इनका जो भी है फॉर्म वेरीफाइड है। तो आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, यहाँ पे देखिए इनका scholarship आएगी क्या, ओबीसी अस्सी परसेंट डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाइड है। तो देखो जिनका भी पैंसठ दशमलव दो परसेंट के ऊपर है फॉर्म वेरीफाइड है, वही प्रबल दावेदार हैं इस बार अगर जो तीन चार दिनों के बीच में छात्रवृत्ति भेजी जाए। वैसे कहा गया था कि नौ तारीख से भेजी जाएगी, लेकिन आज दस है ना, कल रिसीव हुआ ना, आज कोई चांस है कि रिसीव होगा। हालांकि जब भी छात्रों को पैसा मिलेगा मैं तुरंत वीडियो के माध्यम से आपको अवगत करा दूंगा, बशर्ते आप लोग सब्सक्राइब किए रहोगे तभी जान पाओगे। चलिए ये हो गई एक बात। दूसरी बात यह है कि पंद्रह जून तक कहा गया है भेजे जाने को लेकर, तो पंद्रह जून तक आप इंतज़ार कर सकते हैं, अभी वक्त आपके पास है, समझ रहे हो, बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। छात्रों का कल मैं कमेंट्स रीड कर रहा था, उनका कहना था सर आज नहीं है, अब क्या आएगा कि नहीं आएगा। मैंने लास्ट डेट भी तो बता रखा है कि पंद्रह जून। वैसे जिस हिसाब से चीज़ें डिले हुई पूरे स्टार्टिंग के सेशन से देखो तो चीज़ें लास्ट डेट के बाद ही हुई हैं कहीं ना कहीं। जो पैसा इकतीस दिसंबर तक भेजा जाना था वो फरवरी में भेजा गया, जो फरवरी में भेजा जाना था वो मार्च में भेजा गया, जो मार्च में भेजा जाना था वो अप्रैल में भेजा गया, उसके बाद भेजा ही नहीं गया, फिर मई में कुछ एकाएक दिन भेज दिया गया सत्रह मई को। तो ऐसा ऐसा करके जो पैसा था वो भेजा गया, लेकिन सही टाइमिंग पर नहीं भेजा गया। तो अगर आपका फॉर्म वेरीफाइड है तो बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं। कुछ छात्र ऐसे भी हैं जिनका स्टेटस में दिखा रहा है कि पैसा भेज दिया गया, मगर हकीकत यह है कि उनको पैसा रिसीव नहीं हुआ, ये छात्रों का कहना है। तो ऐसे में छात्र काफ़ी कंफ्यूज हैं, उनका कमेंट आ रहा है, इंस्टा पे मैसेज भी आ रहा है कि सर बताइए क्या करें, पैसा भेज दिया गया मगर एक रुपये रिसीव नहीं हुआ। देखो तीन बातें मैं आपसे शेयर करूंगा। पहला बात तो ये है कि आपके नाम पे जितने बैंक बैलेंस हैं उसका अकाउंट बैलेंस चेक करो, जितने अकाउंट हैं उसका बैंक बैलेंस चेक करो। दूसरा कि आप बैंक जाओ, मैनेजर से पासबुक पे प्रिंट निकलवाओ और पूछो कि क्या ऐसा कोई अमाउंट का ट्रांजैक्शन फंसा हुआ है क्या, पेंडिंग है क्या, वो बताएंगे। और तीसरा जो बड़ा रीज़न है वो ये है कि ऐसे छात्र पात्र ही नहीं थे, उनका बैंक खाता जो था वो दुरुस्त नहीं था, ई के वाई सी कहो या एन पी सी वाई कहो या आधार मैपिंग कहो, वो दुरुस्त ना होने के चलते छात्रों का पैसा नहीं भेजा गया according to D W U, D W के अकॉर्डिंग। लेकिन हकीकत यह है, मुझे जहाँ तक लगता है कि इन्होंने फेक डाटा दिखाने के लिए कि स्टेटस भाई पैसा भेज दिया, स्टेटस में प्रदर्शित कर दिया। पैसा अगर भेजे होते तो 10-20 छात्रों को नहीं मिलता, भाई सौ में दो लोग को नहीं मिलता ना पैसा। ये जो शिकायत है ये 20 लोगों का है कि पैसा नहीं मिला है, तो कहीं ना कहीं ये लापरवाही शासन और प्रशासन स्तर से है। और I hope, उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें सुधरें जिससे कि छात्रों को। तो गाइस, बीते हुए दिनों में scholarship का स्टेटस काफ़ी ज़्यादा बदला है। ऐसे में आपको क्रोम पर या गूगल सर्च इंजन पे बोर्ड्स एग्ज़ाम टाइप करके सर्च कर देना है। जैसे आप टाइप करके सर्च करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहां से आपको अपना स्टेटस देख लेना है। और एक दो दिन बाद जब पैसा भेजा जाना शुरू होगा तो आप लोग पैसा भी यहीं से विजिट करके चेकआउट कर सकते हो। तो स्टेटस फ्रेश रिन्यूअल जो सभी आपका कैटेगरी है आप क्लिक करके देख सकते हो। बहरहाल अभी तो कोई स्टेटस चेक नहीं हो रहा है, आपको मैंने दिखा दिया, शाम तक चेक करना हो जाएगा। और पी एफ एम एस के थ्रू आप यहीं से अपना पैसा भी देख सकते हो जब भी पैसा आपका भेजा जाएगा, समझ गए। किसी प्रकार का कोई परेशानी ना उठाना पड़े। अगर आपका भी स्टेटस कुछ इस प्रकार से वेरीफाइड है तो परेशान नहीं होना है, धैर्य रखो। अब आते हैं हकीकत पे। तो हकीकत ये है कि जितने छात्र मतलब अभी तक बचे हुए हैं जिनको scholarship नहीं मिली है, ऐसा तो है नहीं भेजा जाएगा तो सबका भेजा जाएगा, कुछ छात्रों का ही भेजा जाएगा। अब सबका तो नहीं भेजा जाएगा, ये बात मैं पहले भी बता चुका हूँ, अभी भी बता रहा हूँ। मैं आपको झूठी सांत्वना और उम्मीद नहीं देना चाहता। देखो, जो हकीकत है वही मैं आपसे बयां करूँगा। अब वो आपको अच्छी लगी कड़वी लगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब आप लोगों के लाइक सब्सक्राइब के लिए मैं आपको गुमराह करूँ, झूठी अपडेट दूँ, ये अच्छा नहीं होगा ना, और मेरा काम भी नहीं है, मेरी फितरत है, समझ गए। तो हकीकत यह है कि सिर्फ 20% जितने छात्रों को नहीं मिला है उसमें से 20 से 25% छात्रों को और scholarship मिलेगी जून में, अगर पैसा भेजा जाता है 15 जून तक, तब के केस में। नहीं भेजा जाएगा तो चांसेस कम है, हालांकि बजट बचा हुआ है तो पूरे चांस हैं कि पैसा भेजा जाए। और आप लोग ट्विटर पे मैं कैंपेन का सोच रहा हूँ, लेकिन फिर वही बात कि लाख हम लोग कैंपेन कर लें, जब उनको देना ही नहीं है तो देंगे नहीं, मतलब सुनते ही नहीं ना, कोई रिप्लाई ही नहीं आ रहा है कुछ भी, ना समाज कल्याण विभाग से ना वहाँ के मंत्री जी से। मान लीजिए असीम असीम अरुण जी जो हैं समाज कल्याण विभाग के मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार, उनसे कांटेक्ट में हैं वो, लेकिन अभी तक उनसे मैंने फ़ोन कॉल से राब्ता नहीं किया है। जब भी मैं उनसे बात करूँगा मैं आपके सारे सवालों को उठाऊँगा, बशर्ते आप लोग सपोर्ट करो। मैं देख रहा हूँ कि कई सारे लोग वीडियोस देख रहे हैं मगर चैनल को कोई सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। आप लोग दूसरे से सब्सक्राइब करो ना करो, खुद तो कर लो ना, पहले सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करो, और आपको काम की ही इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे दी जा रही है। ऐसा तो है नहीं कि कुछ भी मनगढ़ंत कहानियाँ बताई जा रही हैं, समझ गए। तो यही तमाम सारे अपडेट्स थी, यही तमाम सारे सवाल थे, जो हकीकत थी वो मैंने बयां किया। कितना डाटा कहता है कि किनका भेजा जाएगा किनका नहीं, वो सारी चीज़ें मैंने आपसे बता दी। बाकी का छात्र लगातार सवाल कर रहे हैं सेकंड इंस्टॉलमेंट को लेकर, तो भाई सेकंड इंस्टॉलमेंट का क्या कहूँ जब फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ही अभी 50% से अधिक छात्रों की नहीं आ सकी है।
चलिए मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।